हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं brand new Bajaj Pulsar N S two hundred versus N S one sixty versus N S one twenty five के बारे में। जी दोस्तों, इस वीडियो में तीनों बाइक का डिटेल में आपको कंपैरिजन देने वाला हूँ। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। अब दोस्तों तीनों में अगर आप कोई बाइक लेना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना आप कौन सी बाइक लेना चाह रहे हैं। इस वीडियो में आपको तीनों का डिटेल कंपैरिजन दूंगा, तीनों में आप लोगों को डिटेल में बताऊंगा कि तीनों में आपको क्या-क्या डिफरेंस देखने को मिलता है। सो I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सकें। चलिए आ जाते हैं दोस्तों तीनों के कंपेरिजन में। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं तीनों बाइक के प्राइस के बारे में। तीनों बाइक में हमें क्या प्राइस देखने को मिलती है और तीनों बाइक में क्या प्राइस डिफरेंस मिलता है। दोस्तों N S two hundred update होने के बाद एक्स रूम प्राइस आती है one lakh fifty seven thousand, एक लाख संतावन हज़ार रुपये। N S one sixty ex showroom price आती है दोस्तों लगभग आपको देखने को मिल रही है वन लाख फोर्टी थाउजेंड और N S one twenty five आपको एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है लगभग one lakh seven thousand rupees, एक लाख सात हज़ार रुपये के आसपास की एक्स रूम प्राइस आती है। मतलब दोस्तों अगर आप तीनों का कंपैरिजन करेंगे तो तीनों में आपको जो प्राइस डिफरेंस मिलता है वो काफ़ी बड़ा देखने को मिलता है। तीनों के बीच का जो प्राइस गैप है काफ़ी बड़ा प्राइस गैप है। हालांकि भाई चीज़ें भी आपको वैसी देखने को मिलेगी तीनों बाइक के बीच में डिफरेंस। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों तीनों के कंपेरिजन में। सबसे पहले दोस्तों तीनों के लाइटिंग्स के बारे में बात करेंगे। आपको बता दूं तीनों बाइक में आपको जो लाइट देखने को मिल रही है दोस्तों आपको फुली एलईडी लाइट मिल रही है। सबसे पहले आपको एलईडी डीआरएल लाइट मिलती है, उसके बाद मेन लाइट में आपको बाइक में फुली एलईडी लाइट मिलती है। इस बार कंपनी ने बहुत अच्छा अपडेट दिया है, तीनों बाइक में एलईडी लाइट दे दिया और एनएस में इस चीज़ की ज़रूरत भी थी। एंड फाइनली दोस्तों आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले मैं आपको एनएस की लाइट ऑन करके दिखाता हूँ। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको एलईडी डीआरएल लाइट मिलेगा, प्लस आपको मेन लाइट में आपको बाइक में फुली एलईडी लाइट देखने को मिलता है। प्लस दोस्तों एक चीज़ है कि एन एस वन सिक्सटी में आप लोगों को एलईडी एलईडी लाइट मिलेगी, वन ट्वेंटी फाइव में भी एलईडी लाइट मिलेगी, एन एस टू हंड्रेड में भी एलईडी लाइट मिलेगी। बट एन एस वन सिक्सटी और एन एस टू हंड्रेड में आपको टर्न सिग्नल लैम्प जरूर एलईडी मिलेंगे, बट एन एस वन twenty five में टर्न सिग्नल लैम्प एलईडी नहीं मिलते। एक माइनस पॉइंट आपको एन एस वन ट्वेंटी फाइव में देखने को मिलेगा। हालांकि भाई प्राइस है तो प्राइस का प्राइस का फ़र्क तो कंपनी दिखाएगी ना भाई कि भाई एक है वन ट्वेंटी फाइव और एक है टू हंड्रेड। बाकी दोस्तों तीनों में आपको सेम चीज़ लाइट मिल रही है, लेकिन बस टर्न सिग्नल लैम्प में आपको जरा सा जो फ़र्क है वो आपको देखने को मिल जाता है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं तीनों बाइक के आ, बता दूँ फ्रंट सॉरी तीनों बाइक के पहले आपने लाइट देखा, तीनों में आपको एलईडी लाइट देखने को मिल रही है। और दोस्तों आपको बता दूँ, जब आप की ऑन करेंगे तो एन एस टू हंड्रेड की L E D D light on होती है, but M one twenty five की L E D D light on नहीं होती है। चलिए बात करें स्पीडोमीटर के बारे में। फाइनली दोस्तों अब आपको तीनों बाइक में फुली जो एलईडी लाइट है वो आपको देखने को मिल रहा है। कंपनी ने फुली जो एलईडी लाइट है तीनों बाइक में दे दिया है। तीनों की लाइट की इल्यूमिनेशन प्लस जो विजिबिलिटी वो आपको बहुत अच्छी मिलेगी। आप देख पा रहे हैं स्पीडोमीटर, तीनों में आपको फुली डिजिटल मीटर देखने को मिल रहा है, जिसमें आपको सारे फीचर मिलेंगे like speedometer, tachometer, trip meter, odometer, clock, ABS light, fuel gauge, service reminder, low oil indicator, low battery indicator, distance to empty indicator, gear indicator plus Bluetooth connectivity. But एक चीज़ है कि आपको N S two hundred and N S one sixty में आपको टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी मिलता है, but N S one twenty five में आपको टर्न बाय टर्न नेविगेशन नहीं मिलता। ये आपको मेजर फर्क देखने को मिलेगा। ठीक, हाँ, यूएसबी चार्जिंग पॉइंट का ऑप्शन 160, 125 और 200 तीनों में आपको देखने को मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये चीज़ तो आपको तीनों में देखने को मिल ही जाएगी। तो ये चीज़ आपको बाइक में काफ़ी अच्छी देखने को मिल जा रही है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं तीनों बाइक के फ्रंट सस्पेंशन के बारे में। दोस्तों सस्पेंशन में भी फ़र्क है, बड़ा फ़र्क है, आप कह सकते हैं। देखिए क्या फ़र्क है आपको मैं क्लियर बताता हूँ। N S one sixty and N S, पहले आप की देख लीजिए, स्पीडोमीटर, लो इंडिकेटर, मतलब turn signal light on, engine kill switch, self का स्विच प्लस हज़ार का स्विच आपको बाइक में मिलता है। अब आते हैं सस्पेंशन में। दोस्तों एन एस टू हंड्रेड और एन एस वन ट्वेंटी फाइव में ना आप लोगों को बहुत अच्छी बात है कि भाई इसमें आपको यू एस डी यानी कि अपसाइड डाउन सस्पेंशन मिलता है। बट अपनी जो एन एस वन ट्वेंटी फाइव है उसमें दोस्तों आपको नॉर्मल टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलेगा। तो ये एक मेजर मेरा फर्क मिलता है। एन एस वन ट्वेंटी फाइव में फ्रंट में एटी हंड्रेड के टायर है, N S one sixty and N S two two hundred में भी आपको हंड्रेड एटी के टायर मिलते हैं। एटी हंड्रेड और हंड्रेड एटी ये दोनों में आपको काफ़ी फ़र्क देखने को मिलता है, आप इस बात का ध्यान रखिएगा। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, ब्रेकिंग में दोस्तों N S two hundred and N S one sixty में आपको dual channel anti lock braking system देखने को मिलता है। बट ध्यान रखिए दोस्तों एन एस वन ट्वेंटी फाइव में आपको ए बी एस मिलता ही नहीं है। प्लेट साइज का फर्क है। एन एस वन ट्वेंटी फाइव में दो सौ चालीस एम एम की प्लेट है, टू हंड्रेड एंड वन सिक्सटी में आपको तीन सौ एम एम के आसपास की प्लेट साइज आपको देखने को मिलेगी। तो ब्रेकिंग में दोस्तों यहाँ पे मेजर फर्क मिल रहा है। आप चलते हैं इंजन की तरफ। भाई तीनों ही इंजन आपके सामने खड़ा है, air cooling, oil cooling, liquid cooling. Air cooling N S one twenty five one twenty four point four five C C का air cooling four stroke S O C engine मिलता है। ये मैक्सिमम पावर में ट्वेल्व पी एस का पावर जनरेट करती है एंड मैक्सिमम टॉर्क में आपको इलेवन के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। बात करूँ एन एस वन सिक्सटी के बारे में, दोस्तों एन एस वन सिक्सटी में आपको one sixty point three C C का oil cool twin spark plug D T S I F I engine मिलता है। ये मैक्सिमम पावर में 17.2 का पी एस पावर जनरेट करती है एंड मैक्सिमम टॉर्क में 14.6 का टॉर्क जनरेट करती है। एन एस टू हंड्रेड में one double nine point five C C का liquid cooled four stroke S O C single cylinder engine मिलता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, N S two hundred maximum power में आपको बता दूं 24.5 का पी एस पावर जनरेट करती है एंड 18.7 के आसपास का टॉर्क जनरेट करती है। ठीक, बाकी दोस्तों तीनों बाइक में आपको फर्क मिलेगा कि N S two hundred liquid cooling engine, N S one sixty oil cooling engine, N S one Air cooling engine. N S one twenty five और एन एस वन सिक्सटी में पाँच गियर मिलते हैं, बट एन एस टू हंड्रेड में दोस्तों आपको छः गियर देखने को मिल जाते हैं। तो ये भी एक मेजर फर्क आपको जो है देखने को मिल जाएगा। बाकी दोस्तों तीनों बाइक का इंजन बहुत अच्छा है, तीनों बाइक में नया इंजन मिलता है, तीनों बाइक का जो इंजन है दोस्तों बहुत ज़्यादा स्मूथ भी है। कंपनी ने बहुत अच्छा जो इंजन है तीनों बाइक में यूज़ किया हुआ है और तीनों बाइक की जो परफॉर्मेंस है दोस्तों आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। बात कर लेते हैं तीनों बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। N S two hundred mileage देगी thirty five, N S one twenty five जो माइलेज देती है दोस्तों वो देती है लगभग फिफ्टी, फिफ्टी के आसपास का, ठीक। प्लस दोस्तों आपको बता दूं अपनी जो एन एस वन सिक्सटी है वो लगभग माइलेज देती है लोगों आप फोर्टी फाइव के आसपास का माइलेज देती है। तो माइलेज में भी आपको तीनों बाइक में इतना फ़र्क देखने को मिल जाता है। अब आते हैं दोस्तों तीनों के रियर प्रोफाइल में। देखिए टेल लाइट में आपको तीनों में एलईडी देखने को मिलेगा। तीनों की जो टेल लाइट है उसमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, सेम टेल लाइट मिलती है। सीट आपको तीनों में स्प्लिट सीट मिलती है, जी हाँ कंपनी ने तीनों में स्प्लिट सीट दिया है। N S one twenty five rear में आपको डिस्क नहीं मिलता और एन एस वन सिक्सटी में और प्लस एन एस टू हंड्रेड में डिस्क मिलता है जो कि दो सौ तीस एम एम की डिस्क प्लेट आती है, प्लस वन थर्टी सेवेंटी के आसपास का टायर साइज आता है। तीनों में आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। तीनों की जो सस्पेंशन क्वालिटी आपको बहुत सुपर मिल जाती है। दोस्तों तीनों की जो सीट हाइट है वो आठ सौ पाँच एम एम की है। कर्व वेट में तीनों में फ़र्क आता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी तीनों का बारह लीटर है। एन एस वन सिक्सटी का कर्व वेट है one fifty eight K G, N S one one sixty का कर्व वेट है one fifty two K G, N S one twenty five का वेट है वन डबल फोर के जी के आसपास का देखने को मिल जाता है। वही दोस्तों आपको बता दूं ग्राउंड ग्राउंड के लिए N S one twenty five one seventy nine, N S one sixty one seventy और N S two hundred one sixty eight के आसपास की ग्राउंड क्लियरेंस हमें देखने को मिल जाती है। तो ये था दोस्तों तीनों बाइक का डिटेल कंपैरिजन। अब दोस्तों बात निकल के आती कि which one should you buy, आपको लेनी कौन सी चाहिए। मेरे हिसाब से देखिए ये डिपेंड करता है आपके माइलेज रिक्वायरमेंट पे और आपके परफॉर्मेंस रिक्वायरमेंट पे कि आपको कौन सी परफेक्ट जमेगी। बाकी तीनों बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी है दोस्तों, तीनों बाइक को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। बाकी आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना आप कौन सी बाइक लेना चाहेंगे। तो उम्मीद करता हूँ छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।